सब्सक्राइब कीजिए Tip Top News Hindi channel को और बेल आइकन दबाएँ हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। भीमा कोरेगांव में हुए जातीय संघर्ष के बाद हिंसा के आग पूरे महाराष्ट्र में फैली। जगह जगह प्रदर्शन हुए। दलित और मराठाओं के बीच छिड़े जातीय संघर्ष में कई सवाल ऐसे हैं जिन्हें लेकर तरह तरह की चर्चाएँ गर्म है। इस बीच Tip Top News Hindi आपको बता रहा है इस विवाद से जुड़ी हर बात। क्या है भीमा कोरेगांव लड़ाई का इतिहास? भीमा कोरेगांव की लड़ाई 1 जनवरी 1818 को पुणे स्थित कोरेगांव में भीमा नदी के पास उत्तर पूर्व में हुई थी। यह लड़ाई महार और पेशवा बाजीराव द्वितीय के सैनिकों के बीच लड़ी गई थी। अंग्रेजों की तरह से महार समुदाय के 500 लड़ाकों ने पेशवा बाजीराव द्वितीय के अट्ठाईस हजार सैनिकों को हराया था। महारों ने पेशवाओं को अपनी सेना में क्यों नहीं रखा? दलित मामलों के जानकार डॉक्टर शैलेंद्र लेंडे के मुताबिक जब शिवाजी ने मराठा राज्य स्थापित किया तब उनकी सेना में दलित भी हुआ करते थे। बाद में जब पेशवा शासकों के हाथ सत्ता आई तो दलितों का शोषण होने लगा। उस वक्त दलित चाहते थे कि वो पेशवा की सेना में शामिल हों, लेकिन जाति प्रथा और सामाजिक धारणाओं के कारण उन्हें सेना में शामिल नहीं होने किया गया। बता दें कि पेशवा ब्राह्मण समाज से आते थे। छुआछूत जैसी प्रथा के कारण दलित और ब्राह्मणों में हमेशा मतभेद रहा। किन वजहों से अंग्रेज के साथ गए महार? अंग्रेज भारत में दमनकारी नीति के तहत सभी सियासतों पर कब्जा चाहते थे। उस दौर में पुणे में पेशवा शक्तिशाली माने जाते थे। अंग्रेजों ने उन पर कई बार हमले किए, इसके बावजूद वे कामयाब नहीं होने पा रहे थे। बाद में जब महार समुदाय की बगावत सामने आई तो अंग्रेजों ने उन्हें अपने साथ मिलाया और कोरेगांव युद्ध में जीत हासिल की। ऐसा कहा जाता है कि इस हार के बाद पेशवाओं का बाकी इलाकों में राज कमजोर हो गया। ताज़ा संघर्ष की शुरुआत। भीमा कोरेगांव विवाद की शुरुआत असल में 29 दिसंबर को हुई थी, जब कुछ हिंदुत्ववादी संगठन ने दलित गणपत महार के समाधि स्थल को क्षति पहुंचाई थी। हालाँकि मामला पुलिस ने उस वक्त शांत करा दिया था। इसके बाद 1 जनवरी को भीमा कोरेगांव युद्ध की 200वीं बरसी पर दलित समुदाय ने हर साल की तरह जुलूस निकाला, जिस पर कुछ कथित हिंदुत्ववादी संगठनों द्वारा पथराव करने का आरोप है। इससे हिंसा और भड़क गई और एक व्यक्ति की मौत हो गई। क्या मराठा आरक्षण आंदोलन के कारण बढ़ा विवाद? प्रोफेसर डॉक्टर शैलेंद्र लेंडे का इस बारे में मानना है कि मराठा आरक्षण आंदोलन के कारण भी मामूली विवाद इतना बड़ा हो गया। दरअसल मराठा समुदाय पिछले एक साल से ओबीसी में आरक्षण की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहा है, जिसे कुछ कट्टर हिंदुत्व संगठन समर्थन दे रहे हैं। देखा गया कि मराठाओं में आरक्षण की मांग उठने के बाद दलित समुदाय में भी सामाजिक समानता को लेकर बहस छिड़ी। जातीय अहंकार भी इस हिंसा का कारण बना। भीमा कोरेगांव संघर्ष और अंबेडकर। महार समुदाय और पेशवाओं के बीच हुए भीमा कोरेगांव युद्ध के बारे में उस वक्त भीमराव अंबेडकर ने कहा था, कि यह युद्ध सामाजिक असमानता के कारण हुआ है। उन्होंने अपने माउथपीस बहिष्कृत भारत में लिखा था कि यदि महार समुदाय को पेशवा अपने साथ सेना में शामिल कर लेते तो भीमा कोरेगांव का युद्ध नहीं होता और न ही पेशवाओं का राज खत्म होता। भीमा कोरेगांव युद्ध की बरसी जश्न या श्रद्धांजलि। प्रोफेसर डॉक्टर शैलेंद्र लेंडे का मानना है कि भीमा कोरेगांव युद्ध को दलित समुदाय शौर्य गाथा के रूप में मनाता है। यह दलितों के कुंभ की तरह है, लेकिन इसमें ना तो पाठ पूजा होती है और ना ही लोग नदी में नहाते हैं, बल्कि यहाँ उन सामाजिक मुद्दों पर चर्चा होती है जिससे दलितों के मन में आत्मसम्मान बना रहे।